नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानेंगे रामफल के फ़ायदों के बारे में। आज हम सभी जानते हैं रामफल के बारे में। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं और यह बहुत स्वादिष्ट होता है। यह उन मौसमी फलों में से एक है जिसको बच्चों से लेकर के बुजुर्ग तक बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। इसका उपयोग स्मूदी, शेक या फिर प्राकृतिक आइसक्रीम बनाने के लिए भी किया जाता है। रामफल हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। आइए जानते हैं इसके स्वास्थ्यवर्धक लाभों के बारे में। यह गर्भवती स्त्रियों के लिए काफ़ी लाभकारी सिद्ध होता है। गर्भावस्था के दौरान महिलाओं का जी ज़्यादा मिचलाता है या फिर उनको ऐसा लगता है कि उल्टी होगी, वोमिटिंग होगी या फिर होती भी है, तो इस अवस्था में रामफल का सेवन करना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इससे न सिर्फ उल्टी आनी बंद होती है बल्कि मानसिक बेचैनी से भी आराम मिलता है और शारीरिक शिथिलता भी कम होती है। बच्चे का जन्म होने के बाद रामफल के सेवन से जो माएँ बच्चों को दूध पिलाती हैं और उनके स्तन में दूध ज़्यादा नहीं बन पाता है, उनके लिए फ़ायदेमंद होता है। उनको उचित मात्रा में दूध बन पाता है, जिसकी बदौलत बच्चे का सही से पेट भर पाता है और पोषण हो पाता है। इसके अलावा रामफल में बहुत अधिक मात्रा में शक्कर होता है, जिससे कि आप अपने वजन को नियंत्रित रख सकते हैं। इससे किसी भी प्रकार की हानि नहीं होती है। यह आपके बालों के लिए भी बहुत ही लाभकारी होता है। रामफल से आप अपने बालों की रक्षा कर सकते हैं। इसके लिए आप दूध के साथ इसके बीजों को कूटकर मिला करके लेप बनाएं। जी हाँ, दूध में आपको इसके बीज कूट के पीस करके मिक्स करना है अच्छे से और एक लेप तैयार करना है। इस तैयार हुए लेप को अपने बालों में लगाना है आपको। इससे आपके बाल स्वस्थ हो जाएंगे, मजबूत हो जाएंगे, टूटेंगे नहीं और जल्दी सफ़ेद भी नहीं होंगे। यह एलर्जी और घाव को ठीक करता है। जी हाँ, आपके शरीर में कहीं भी एलर्जी हुई है या फिर घाव है, उस पर अगर इसका लेप लगाते हैं तो आपके घाव को ये जल्दी भरता है। रामफल के पत्ते या पेड़ की छाल से शरीर में विषाणु या जीवाणु के असर से होने वाले फुंसी फोड़े को भी ख़त्म किया जा सकता है। पुल्टिस बनाने के लिए इसके पेड़ की छाल को पीस करके उसमें नमक मिला करके अप्लाई किया जाता है। इस घरेलू उपचार से काफ़ी लाभ होता है। यह दांतों और मसूड़ों के लिए भी काफ़ी लाभकारी सिद्ध होता है। रामफल में मौजूद कैल्शियम दांत और मसूड़ों के लिए भी लाभकारी सिद्ध होता है। इसी के साथ साथ ये हड्डियों को भी मजबूत करता है। कैल्शियम से दांत मजबूत होते हैं और हड्डियां भी। इस पेड़ की बाहरी त्वचा से दांतों और मसूड़ों की रक्षा की जा सकती है।
इससे दांतों को साफ रखने के लिए पाउडर भी बनाया जा सकता है। दांतों में दर्द होने पर भी लोग इसका उपयोग करते हैं। अगर आप लगातार इसे मंजन के रूप में यूज करते हैं तो मुंह से आने वाली दुर्गंध भी समाप्त हो जाती है। ये हमारी आँखों के लिए भी काफ़ी लाभकारी होता है। आँखों के लिए रामफल का सेवन बहुत उपयोगी माना जाता है, क्योंकि इसमें विटामिन ए, विटामिन सी और राइबोफ्लेविन के कारण यह नेत्र को सुदृढ़ करता है, यानी कि आपकी दृष्टि को सुदृढ़ करता है, सही रखता है और बढ़ाता है। इसके अलावा यह आँखों की बीमारियों से सुरक्षा प्रदान करता है। यह कमजोरी दूर करने का भी कार्य करता है। शरीर में पानी की मात्रा यानी कि पीएच लेवल को संतुलित रखने के लिए भी रामफल का सेवन आवश्यक हो जाता है। इसके सेवन से घुटनों की तकलीफ में आराम मिलता है। इसमें उपलब्ध मैग्नीशियम शरीर की कमजोरी एवं शिथिलता को दूर करता है। यह हृदयघात से भी बचाता है। रामफल में उपलब्ध पर्याप्त मात्रा में पोटेशियम एवं मैग्नीशियम हृदय को स्वस्थ रखने के लिए उपयोगी है। ये हार्ट अटैक से बचाता है। रामफल में उपलब्ध फाइबर और प्रोटीन की पर्याप्त मात्रा रक्तचाप को कम करती है, कोलेस्ट्रॉल को कम करके हृदयघात से आपको बचाती है। यह इम्यून सिस्टम को भी मजबूत बनाने का कार्य करता है। प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट के लिए और विटामिन सी के लिए रामफल एक अच्छा स्रोत है। यह इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, इसीलिए इसके लगातार सेवन से शरीर के कई हानिकारक पदार्थ जैसे फ्री रेडिकल्स, विषाणुओं को बाहर निकाला जा सकता है, जिससे आपकी बीमारियों से सुरक्षा हो जाती है। इसके नियमित सेवन से कई प्रकार की बीमारियों से बचा जा सकता है। यह वजन को बढ़ाने में भी सहायक सिद्ध होता है। अगर आप अपने फिगर को लेकर के परेशान हैं तो रामफल आपके शरीर को हिष्ट-पुष्ट बनाने में मदद करेगा। इसका सेवन करेंगे तो इसमें मैग्नीज और शुगर होने के कारण यह आपके शरीर को प्राकृतिक रूप से विकसित करता है और इससे कोई हानि भी नहीं होती है। नियमित और नियंत्रित मात्रा में रामफल का सेवन करने से शरीर का वजन आसानी से बढ़ जाता है। जी हाँ, नियमित रूप से करना है और नियंत्रित मात्रा में करना है। ऐसा नहीं कि आप सोचें कि बहुत जल्दी हमें वजन बढ़ाना है या फिर किसी भी बीमारी से बहुत जल्दी निकलना है तो बहुत ज़्यादा मात्रा में आपने स्टार्ट कर दिया सेवन, तो वो फ़ायदे की जगह नुकसानदायक हो जाएगा। इसीलिए इसका उचित मात्रा में उपयोग कीजिए, आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। जी हाँ, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।